On your left.
हाय बच्चों and welcome back to ExploreInteresting. तो यार इस वीडियो के साथ अपन एक बहुत ही शानदार नए चैप्टर और नए playlist की शुरुआत करने वाले हैं जिसका नाम है Circular Motion. और पर्सनली ये वाला टॉपिक मुझे बहुत ज्यादा पसंद है because उसमें कुछ नया, कुछ बेहतरीन सीखने को अपन को मिलेगा जो अभी तक अपन ने अपने पूरे, अ, वीडियोस में नहीं देखा था। काइनेमेटिक्स जैसे अपने सीखा उन सब में कहीं पे भी वो कुछ खास चीजें हमने नहीं देखा जो कि इस चैप्टर में अपन देखने वाले हैं। तो बहुत ही बढ़िया बढ़िया नई चीजें अपन सीखेंगे इस चैप्टर में। और इस वीडियो में सबसे पहले अपन जानेंगे कि Circular Motion को क्यों पढ़ना चाहिए, राइट। Then इसके बाद अपन देखेंगे कि जैसे हमने ट्रांसलेशनल मोशन जब सीखा था काइनेमेटिक्स में तो वहां पे हमने कुछ पैरामीटर्स डिफाइन किए थे, जैसे पोजीशन क्या होता है, पोजीशन चेंज होता है तो डिस्प्लेसमेंट आता है, then acceleration क्या होता है, वेलोसिटी क्या होता है, ये सब काइनेमेटिक्स के पैरामीटर्स थे। उसी तरीके से इस वीडियो में अपन कुछ Circular Motion के भी पैरामीटर्स को पहले डिफाइन करेंगे और फिर जानेंगे कि उनके साथ कैसे खेलते हैं, कुछ क्वेश्चंस भी करके देखेंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में अपन Kinematics of Circular Motion को सीखने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। सो, सारे कॉन्सेप्ट्स को बढ़िया तरीके से सीखने के लिए इस वीडियो को देखना एंड तक। तो सबसे पहला सवाल अपने मन में आता है कि भाई Circular Motion को पढ़ने की जरूरत क्यों है। तो अगर आपने कभी एक मधुमक्खी को उड़ता हुआ देखा हो या कोई भी चीज को देखा हो जो जनरली हमेशा सीधे रास्ते पे नहीं चलता, हमेशा कोई ना कोई चीज, जैसे अपनी गाड़ी हो गई, साइकिल वगैरह हो गई, कार हो गई, स्ट्रेट रोड पे हमेशा नहीं चलती, हमेशा कहीं ना कहीं मोड़ आ जाता है। जैसे लाइफ में भी बहुत सारे मोड़ आ जाते हैं, उसी तरीके से चीजों के मोशन में भी कहीं ना कहीं मोड़ आ जाता है। तो जब वो चीज टर्न लेती है, मोड़ लेती है, तो वहां पे वो कर्व्ड पाथ में चलने लगती है, राइट। तो रियल लाइफ में यार कोई भी चीज हमेशा एकदम स्ट्रेट लाइन में ट्रांसलेशनल मोशन नहीं कर पाती है, वो थोड़ा सा कर्व्ड हो जाती है, राइट। तो इस तरीके के कर्व्ड चीजों के बारे में जब भी हमें स्टडी करना हो, फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर मैं ऐसा बोलूं कि कोई मधुमक्खी का रास्ता इस तरीके से है, ठीक है। अब इस तरीके से इस पाथ को पूरा पूरा स्टडी करने के लिए इसमें जो भी पैरामीटर्स इन्वॉल्व हो रहे हैं, जो एक्सेलरेशन है, वेलोसिटी है, क्या डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, क्या एंगुलर डिस्टेंस कवर हो रहा है, ये सब अपन देखेंगे आगे। तो ये सब चीजों के बारे में स्टडी करने के लिए अपन क्या करते हैं, इस पूरे पाथ को छोटे-छोटे पार्ट्स में तोड़ते हैं और उन छोटे-छोटे पार्ट्स की बढ़िया तरीके से स्टडी कर लेते हैं और उन सारे पार्ट्स को जब अपन मिला देंगे तो इस पूरे कर्व की अपन स्टडी कर सकते हैं। तो इन छोटे-छोटे पार्ट्स को मैं कैसे डिफाइन कर सकता हूं आप सोचोगे, तो आप सोचो यहाँ पे अगर मैंने एक छोटा सा पार्ट लिया ऑफ this curve, तो ये वाला जो छोटा सा पार्ट है आप सोच सकते हो ये एक बड़े से सर्कल का पार्ट होगा कुछ इस तरीके से, राइट। या अपन सोचे कि यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट लें तो ये भी एक सर्कल का पार्ट होगा, या अपन यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट लें तो वो भी एक सर्कल का ही तो पार्ट होगा।
एक छोटा सा आर्क होगा किसी एक सर्कल का, राइट। तो जब हम इन छोटे छोटे पार्ट्स को, जिसे अपन आर्क बोलते हैं, इन छोटे आर्क्स के बारे में स्टडी करना चाहेंगे तो अपन जान पाएंगे कि भाई ये छोटे जो आर्क हैं ये किसी ना किसी सर्कल के पार्ट्स हैं। तो अगर मैं इन सर्कल्स की प्रॉपर बढ़िया तरीके से स्टडी कर लूं और उस स्टडी को, उस नॉलेज को इस्तेमाल करके मैं छोटे छोटे पार्ट्स को जब एड अप करूंगा तो मैं किसी भी कर्व्ड रास्ते का क्या खबर, क्या पैरामीटर्स है, सब कुछ बता पाऊंगा, राइट। तो इसी वजह से अपन Circular motion को स्टडी करते हैं, जो कि कर्व्ड रास्तों का, कर्व्ड मोशन का एक फंडामेंटल, एक बेसिक यूनिट है, एक छोटा सा पार्ट है। तो अगर हम बढ़िया से Circular motion पढ़ लेते हैं तो अपन किसी भी कर्व्ड चीज का एनालिसिस बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। This is the reason why अपन Circular motion पढ़ते हैं। तो इसी के साथ अपन आगे बढ़ते हैं, जैसे अलग-अलग पैरामीटर्स क्या-क्या हो सकते हैं उनके बारे में अपन जानते हैं। तो कोई भी पार्टिकल या कोई भी बॉडी जब Circular motion कर रही होती है तो उसमें कुछ पैरामीटर्स इन्वॉल्व होते हैं। तो सबसे पहला पैरामीटर अपन सोच सकते हैं कि किसी पार्टिकल की पोजीशन क्या होगी, राइट। तो जैसा अपन ने ट्रांसलेशन में देखा था कि कोई भी बंदा जो है वो एक्स एक्सिस पे चल सकता है, वाई एक्सिस पे चल सकता है, जेड एक्सिस पे चल सकता है, राइट। तो वो इस तरीके से अपन उसका पोजीशन एक्स से बताते थे, एक्स बराबर जीरो, एक्स बराबर वन मीटर, टू मीटर, इस तरीके से अपन बताते थे, राइट। तो वहां पे अपन ट्रांसलेशन में एक पार्टिकल जो था वो स्ट्रेट लाइन में चलता था, इसलिए एक्स, वाई या जेड में उसकी पोजीशन बताते हैं। लेकिन कर्व्ड पाथ में जैसे अपन ने देखा कि Circular motion हो रहा है, राइट, तो अपन पार्टिकल्स की स्टडी करेंगे जो कि परफेक्ट परफेक्ट सर्कल्स में घूम रहे होंगे। तो Circular motion में हम पोजीशन की जगह Angular Position डिफाइन करते हैं, बस उसका नाम थोड़ा सा एंगुलर रख दिया बिकॉज जो पार्टिकल है वो Circular motion के अंदर एंगल बना रहा होगा, राइट। तो अब Circular motion में आप इमेजिन करो कि एक बंदा है जिस जो कि एक Circular ट्रैक पे रनिंग कर रहा है, तो अपन सोच सकते हैं इस तरीके से भाग रहा होगा इस ट्रैक पे, राइट। तो अपन सोच सकते हैं सपोज इनिशियली वो यहां से चलना शुरू करता है, हमने उसको यहां से ऑब्जर्व करना शुरू किया, ठीक है। तो ये हमारा रेफरेंस हो जाता है। जैसे हम ट्रांसलेशनल मोशन में एक्स, वाई या जेड को अपन जीरो मान के ओरिजिन को रेफरेंस लेते थे, राइट। तो उसी तरीके से Circular motion में भी हम एक रेफरेंस डिफाइन करते हैं कि उस रेफरेंस से हम मापेंगे कि वो बंदे का जो पोजीशन है, बोले तो Angular Position जो है वो कहाँ होगी। तो यहाँ पे मैं Angular Position क्यों बोल रहा हूं, तो उसके पीछे रीजन ये है कि सपोज ये बंदा पहले यहाँ पे था, वो भागते भागते यहाँ पे आ गया होगा, राइट। वो इस तरीके से यहाँ से भाग के यहाँ पहुंच गया होगा। तो अपन बोलेंगे अब उस बंदे ने सेंटर पे एक कुछ ना कुछ एंगल सबटेंड किया होगा, जिसको अपन इस तरीके से थीटा बोलते हैं, ठीक है। थीटा को भी डिफाइन कैसे किया गया था, अगर हमने यूनिट एंड डायमेंशन चैप्टर पढ़ा है, प्लेन एंगल को डिफाइन किया जाता है कि ये बंदा जो भी यहाँ पे आर्क लेंथ सबटेंड करेगा डिवाइडेड बाय किस रेडियस के सर्कल में वो चल रहा है। तो the ratio of arc length upon radius जो होता है उसको अपन प्लेन एंगल डिफाइन करते हैं, राइट। तो अपन बोलेंगे इस बंदे की क्या पोजीशन है, क्या स्थिति है इस Circular पाथ पे, उसको बताने के लिए अपन को इस प्लेन एंगल की जरूरत पड़ेगी। तो इसका जो पोजीशन होगा Circular motion में, हम उस पोजीशन को सिर्फ पोजीशन नाम ना देके Angular Position बोलते हैं, बिकॉज यहाँ पे जो उसकी पोजीशन है वो एंगल के टर्म्स में हम डिफाइन करते हैं। तो सबसे पहला पैरामीटर जो होगा Angular Position हो जाएगा। तो इस तरीके से Angular Position को डिफाइन कर सकते हैं, angle made by the body with respect to a reference. तो जो भी एंगल होगा वो उसका Angular Position होगा। जैसे इस केस में इस बंदे का जो यहाँ पे पोजीशन होगा उसके अपन थीटा करके बोलेंगे, गिवन कि ये हमारा रेफरेंस होगा, राइट। अब इसके बाद आप सोचो, जैसे हमने ट्रांसलेशन में सीखा था कि पोजीशन क्या होता है, राइट, उसके बाद हमने देखा था डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। अगर कोई बॉडी या पार्टिकल अपना पोजीशन चेंज करे समय के साथ तो वो डिस्प्लेस हो रहा होगा। तो यार जिस तरीके से अपन ने ट्रांसलेशनल मोशन बोले तो Kinematics में जाना था कि कोई पार्टिकल का सबसे पहले अपन पोजीशन डिफाइन करते हैं, राइट, उसके बाद अगर वो अपनी पोजीशन चेंज कर रहा होता है तो अपन बोलते हैं वो कुछ ना कुछ डिस्टेंस कवर कर रहा होगा, राइट, जिसे अपन ने स्केलर क्वांटिटी के अंडर डाला था। इसके बाद अपन ने सीखा था अगर वो पार्टिकल का पोजीशन चेंज हो रहा है तो कुछ ना कुछ डिस्प्लेसमेंट कर रहा होगा वो, राइट। तो जहां से हमने डिस्प्लेसमेंट को वेक्टर क्वांटिटी के अंडर में सब्सटीट्यूट किया था, ठीक है। इस तरीके से यहां पे भी अपन बोल सकते हैं जैसा हमने उसका पोजीशन पहले डिफाइन किया तो इसी तरीके से अगर उसका पोजीशन चेंज हो तो उसका कुछ ना कुछ डिस्टेंस ट्रेवल होगा, इस तरीके से डिस्प्लेसमेंट भी होगा, लेकिन उसको अब हम Angular Displacement के नाम से बोलते हैं। तो जो भी change in the angle of the body होता है उसको अपन Angular Displacement बोलते हैं। जैसे यहां पे उसका इनिशियली अगर मैं बोलूं एंगल जीरो डिग्री बना रहा था, ठीक है, यहां से चल के जब वो यहां तक पहुंचा तो उसका कुछ ना कुछ Angular Displacement हुआ होगा, that is given by the angle covered, ठीक है। तो इसका Angular Displacement इस केस में Angular Position के ही बराबर है, बिकॉज रेफरेंस को अपन ने जीरो डिग्री माना है। तो अपनी जो अगली डेफिनेशन हो जाती है वो हो जाती है Angular Displacement की। तो इस तरीके से अपन Angular Displacement को डिफाइन कर सकते हैं, the angle rotated by the position vector with some reference line. तो यहाँ पे अगर बोलूं इस बंदे का जो पोजीशन वेक्टर था ये था और फाइनली पोजीशन वेक्टर यहाँ पहुंच गया, मतलब वो इस तरीके से रोटेट हो गया। तो जो भी एंगल पोजीशन वेक्टर रोटेट किया with respect to some reference line, that angle is called the Angular Displacement, ठीक है। Angular Displacement को मैथमेटिकली अपन ऐसे भी बोल सकते हैं, it is the change of Angular Position. जिस तरीके से हम डिस्प्लेसमेंट बोलते थे change of position vector is called displacement, उसी तरीके से Angular Displacement को भी अपन चेंज इन Angular Position के फॉर्म में लिख सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। अब इसकी कुछ इंपॉर्टेंट बातें अपन जानते हैं जो कि बहुत मजेदार है। सबसे पहला पॉइंट जो अपन को नोट करना है वो है Angular Displacement का जो यूनिट होता है उसे अपन रेडियंस में बताते हैं या फिर इसको रेवोल्यूशंस में भी बता सकते हैं। तो रेडियन में तो अपन ने ट्रिग्नोमेट्री वगैरह में देखा ही होगा कि जैसे pi by two, pi by four, pi by six, इस तरीके से अलग-अलग रेडियंस के फॉर्म में अपन एंगल को बताते हैं। पाई बेसिकली 180 डिग्री होता है, राइट। और इसी के अलावा इनको रेवोल्यूशन में भी बताया जाता है। रेवोल्यूशन माने चक्कर, कितने चक्कर कोई बॉडी लगा रहा है, पर सेकंड हो सकता है, पर मिनट, ऐसे करके अपन को दे सकता है कि एक सेकंड में कितने चक्कर लगा, एक मिनट में कितने चक्कर लगा, इस तरीके से। तो जब भी आपको रेवोल्यूशन करके कभी दिया होगा या कहीं पे आप पढ़ोगे तो रेवोल्यूशन सिंपली आप समझना कि कितने चक्कर मार रहा है। आप सोचो कोई भी बॉडी अगर एक चक्कर मार रहा होगा तो वो एक चक्कर में 2 पाई रेडियन 360 डिग्रीज कवर कर रहा होगा। तो जितने भी रेवोल्यूशन दिया होगा, मान लो 10 रेवोल्यूशन दिया है, तो कितना डिग्री या कितना रेडियन होगा? तो अगर आपको डिग्री में कन्वर्ट करना है तो 10 इंटू थ्री सिक्सटी कर दोगे तो टोटल 3600 डिग्रीज वो घूमा वो आपको मिल जाएगा उसका Angular Displacement. इसके अलावा अगर आप रेडियन में कन्वर्ट करना चाहोगे तो अपन को पता है कि एक चक्कर में 2 पाई रेडियन होता है, राइट। तो यहाँ पे अपन 10 चक्करों के लिए, 10 रेवोल्यूशंस के लिए अपन 10 इंटू टू पाई कर देंगे तो 20 पाई रेडियंस आ जाएगा। तो ये कन्वर्जन फैक्टर होगा जिसको आप बहुत बढ़िया तरीके से याद रखना, ठीक है। मूव ऑन करते हैं अपने नेक्स्ट शानदार पॉइंट की ओर। तो नेक्स्ट पॉइंट हमको ये बताता है कि अगर हमारे को कुछ स्मॉल डिस्प्लेसमेंट बताना हो तो वो वेक्टर क्वांटिटीज होती है, बिकॉज वो वेक्टर एडिशन के लॉस को फॉलो करती है। इसको कैसे देख सकते हैं, सपोज ये एक बुक है, ठीक है, इसको अगर मैं थोड़ा सा ऐसे घुमाऊं और थोड़ा सा ऐसे घुमाऊं तो आपको ये देखने मिलेगा, राइट। मतलब ओरिएंटेशन क्या हुआ, पहले ऐसे घुमाया, पहले इसको मैंने ऐसे घुमाया ऐसे, और उसके बाद मैंने ऐसे घुमाया ऐसे करके, राइट। तो अपन क्या कर रहे हैं, पहला एंड दूसरा, तो आपको ये चीज देखने मिल रही है, ठीक है। अगर मैं इसके ऑर्डर को उल्टा कर दूं, मतलब पहले दूसरा वाला रोटेशन दूं और फर्स्ट रोटेशन को उसके बाद दूं, मतलब मैंने ये किया था और ये किया था, तो पहले ये वाला दूं और उसके बाद ये वाला दूं, तो अपन को क्या मिलेगा, पहले ये करूंगा और फिर ये करूंगा, तो देखो आपको सेम ओरिएंटेशन में बुक देखने को मिल रही है, राइट। अगर मैं पहले ये करूं और फिर ये करूं तो ये मिलेगा, या फिर पहले ये करूं और फिर ये करूं तो भी आपको यही देखने को मिल रहा है। छोटे डिस्प्लेसमेंट्स के लिए वैलिड है, ठीक है। लेकिन अब मुसीबत कब आती है, जब आप बड़े डिस्प्लेसमेंट, बड़े Angular Displacement देते हो। कैसे करके, सपोज इस बुक को मैंने पहले ऐसे रखा, ठीक है, इसको पहले मैं ऐसे घुमाता हूं और फिर ऐसे घुमाता हूं, तो आपको ये पार्ट देखने मिल रहा है बुक का, राइट। अब उसके बाद देखो, पहले मैंने ये किया फिर ये किया, अब मैं दूसरे तरीके से घुमाऊंगा, जस्ट सेकंड वाले को पहले करूंगा और फर्स्ट वाले को बाद में करूंगा। तो मैंने क्या किया था, ये किया और ये किया, है ना, तो ऐसे घुमाऊंगा पहले और उसके बाद ऐसे कर लूंगा, तो आपको देखो ये वाला देखने को मिल रहा है, राइट। कैसे किया, फर्स्ट सेकंड, ठीक है, तो और मैं इसको उल्टा करूं तो कैसा होगा, फर्स्ट सेकंड, तो आपको ये पार्ट देखने मिलेगा। मतलब अगर हम बड़े Angular Displacement देते हैं, मतलब ऑर्डर चेंज करने पे अपन को चीज भी डिफरेंट मिलने लग जाती है। तो यहाँ पे अपन बोलते हैं कि लार्जर Angular Displacement जो होते हैं वो वेक्टर लॉ को फॉलो नहीं कर रहे होते हैं, इसलिए वो वेक्टर क्वांटिटीज नहीं है। तो कभी भी अगर आपसे पूछा जाए कि स्मॉल Angular Displacement और लार्ज Angular Displacement में कौन सा वेक्टर है, तो आप बोलोगे स्मॉल Angular Displacement वेक्टर है, क्योंकि वहां पे ओरिएंटेशन में चेंज नहीं आता अगर छोटे Angular Displacement आप दोगे। परंतु अगर आप बड़े Angular Displacement दोगे तो आपको ओरिएंटेशन सेम नहीं मिलेगा, इसका मतलब बड़े angular displacements are not vector quantities, तो इसको आप ध्यान रखना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें ये बात आता है कि इस तरीके के जो वेक्टर्स होते हैं, जो घूमने वाले वेक्टर्स होते हैं, जैसे हम Angular Displacement को बता रहे हैं क्योंकि वो घूम के आता है, राइट। तो जो भी रोटेशनल क्वांटिटीज होती है, इस तरीके के क्वांटिटी जो Circular motion में यूज करने वाले अपन, इनको बताने के लिए हम Axial vectors का इस्तेमाल करते हैं। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने Axial vectors के बारे में नहीं जाना, आपको नहीं पता, तो मेरी वेक्टर्स के जो टाइप्स है वो वाली वीडियो को आप जरूर देखो, तो उसमें आपको क्लियरली सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके की क्वांटिटीज को हम Axial vector से रिप्रेजेंट करते हैं। तो Axial vectors का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा आपको, तो वहां से आप उस वीडियो को देख के प्रॉपर समझ सकते हो कि Axial vectors क्या होते हैं। एक और फाइनल पॉइंट अपन देख सकते हैं कि अगर कोई बॉडी सपोज ऐसे घूम रही है, है ना, मेरे लिए ये एंटी क्लॉकवाइज है क्योंकि मैं इसको सामने से देख पा रहा हूँ, राइट, मेरे सामने ऐसे घूम रहा है, ठीक है। लेकिन कोई बंदा अगर पीछे से देख रहा हो उसको, जैसे आपकी तरफ से कैमरे की तरफ से जो देख रहा होगा, तो उसको यही चीज उल्टा दिख रहा होगा, एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा होगा आपके नजरिए से। मतलब अगर कोई चीज ऐसे घूम रही है उसको मैं इस तरफ से देखूं तो वो मेरे लिए एंटी क्लॉकवाइज है, परंतु मैं इस तरफ से उसकी देखूं तो वो मुझे क्लॉकवाइज दिखाई देगा। तो अलग-अलग ऑब्जर्वर्स के लिए क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज का पंगा हो सकता है, ठीक है। तो Angular Displacement is different for different observers. तो इन बातों को ध्यान रखते हुए चलो मूव ऑन करते हैं अपने नेक्स्ट पैरामीटर की ओर। तो नेक्स्ट क्वांटिटी है Angular Velocity. तो जैसे अपन ने देखा था कि अगर कोई बॉडी ट्रांसलेशनल मोशन में है, बोले तो एक स्ट्रेट लाइन में चल रही है, तो अपन उसके लिए वेलोसिटी डिफाइन करते थे कि किस रेट से वो डिस्प्लेसमेंट कवर कर रही है with respect to time. Similarly यहाँ पे अपन Angular Velocity को डिफाइन करते हैं एक लेटर ओमेगा से, जिसको अपन रिप्रेजेंट करते हैं ओमेगा से। इसको अपन ग्रीक लेटर जो डब्ल्यू है उसका ओमेगा बोलते हैं, उससे अपन रिप्रेजेंट करते हैं। तो Angular Velocity को डिफाइन किया जाता है कि कोई बॉडी कितना एंगल कवर कर रही है पर यूनिट टाइम, एक सेकंड में कितना एंगल चली, एक मिनट में कितना एंगल चली, इस तरीके से अपन ओमेगा को डिफाइन करते हैं। तो ओमेगा इज डिफाइंड एज, तो सपोज यहाँ पे एक पार्टिकल है जो कि टी बराबर जीरो पे हमने उसको यहाँ पे देखा, अब वो यहाँ से चलना स्टार्ट किया, जब वो चल के यहाँ तक गया तो उसकी कुछ ना कुछ डेफिनेटली स्पीड रही होगी। तो अपन बोलते हैं कि अगर वो यहाँ पे ऐसे कुछ we speed से चल के जा रहा हो Circular ट्रैक में, ठीक है, तो अपन बोलेंगे वो कितना एंगल कवर किया कितने टाइम में, उससे अपन ओमेगा को बोले तो Angular Velocity को डिफाइन करते हैं। तो कितना एंगल चला विथ रिस्पेक्ट टू टाइम अपन Angular Velocity को बताते हैं। तो ये वाला जैसे अपन फॉर्मेट लिखते हैं, इसमें आप ध्यान दो ओमेगा एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसको अपन Axial vector से बताते हैं और Axial वेक्टर्स को राइट हैंड थंब रूल से अपन बताते हैं। तो अगर ये पार्टिकल ऐसे जा रहा है, बोले तो एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है, तो आप अपनी चारों उंगलियों को इसके डायरेक्शन ऑफ मोशन में टर्न करो तो आपको दिखेगा कि अंगूठा बाहर की तरफ आ रहा है, राइट। तो अंगूठा बाहर आने का सेंस ये है कि ओमेगा की डायरेक्शन बाहर की तरफ है, के कैप की तरफ अपन सोच सकते हैं। अगर इसको मैं एक्स एक्सिस, इसको वाई एक्सिस और बाहर की तरफ जेड एक्सिस निकलता हुआ सोचें तो जेड एक्सिस की डायरेक्शन में ओमेगा आ रहा है। सिमिलरली कोई पार्टिकल अगर ऐसा घूमे, क्लॉकवाइज घूमे, तो आप अगर अपने हाथों को ऐसे घुमाओगे तो वो नीचे की तरफ अंगूठा आएगा, तो आपके अंगूठे की डायरेक्शन से ही ओमेगा की डायरेक्शन डिफाइन होती है। तो इस तरीके से अपन Axial वेक्टर्स के साथ खेलेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक में। तो ये अपना एवरेज Angular Velocity हो जाता है। अगर हमें इंस्टेंटेनियस बताना हो तो अपन याद करो जैसे instantaneous velocity was the differentiation of position vector with respect to time, d r by d t. इसी तरीके से Angular Velocity को इंस्टेंटेनियस के टर्म में डिफाइन करना हो तो अपन d theta by d t करके बताते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर, एक रिलेशनशिप मैं आपको बताना चाहूंगा जो कि बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगा। आप ये सोचो अगर आप कभी Circular ट्रैक वगैरह पे कहीं भाग रहे होगे तो आप नोटिस कर सकते हो आपके सामने अगर आप सिर्फ जमीन को देखते रहो तो आपको जमीन का कर्वेचर नहीं दिखता। मतलब अगर आप जैसे बहुत दूर का देखोगे तो आपको वो कर्वेचर समझ में आएगा कि अच्छा रोड आगे जाके मुड़ रही है, परंतु अगर आप एकदम सामने जस्ट आपके एक फुट या दो फुट दूर की रोड देखोगे अपने मुंह के सामने तो वो ऑलमोस्ट स्ट्रेट दिखती है अपन को, राइट। तो यहाँ पे जो बंदा भाग रहा होगा उसकी जो भी वेलोसिटी होगी तो वो किसी भी इंस्टेंट पे तो टेंजेंशियल होगी, इस तरीके से वो टेंजेंशियली चल रहा होगा, है ना, लेकिन वो धीरे धीरे मुड़ रहा होगा। तो मैं ये बोल रहा हूं कि अगर ये बंदा v स्पीड से चल रहा है, v उसकी चलने की स्पीड है, ट्रांसलेशन वाली स्पीड है, और ओमेगा जो है वो उसकी घूमने की स्पीड है कि किस रेट से वो एंगल कवर कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो ओमेगा उसकी घूमने की स्पीड है, लेकिन v उसके चलने की स्पीड है। तो v में और ओमेगा में क्या रिलेशनशिप हो सकता है, ये अपन कैसे निकाल सकते हैं, चलो देखते हैं। तो सपोज एक Circular ट्रैक पे एक बंदा इस तरीके से भाग रहा है, ठीक है, तो अपन बोल रहे हैं किसी भी इंस्टेंट पे ये बंदे की जो वेलोसिटी होगी वो ऐसे ऐसे टेंजेंशियल होगी, राइट। तो अपन जानना चाह रहे हैं टेंजेंशियल वेलोसिटी बोले तो ट्रांसलेशनल वेलोसिटी जो है इसको टेंजेंशियल वेलोसिटी बोल सकते हैं। तो टेंजेंशियल वेलोसिटी और ये जो Angular Velocity है, किस रेट से वो एंगल कवर कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है कैसे देख सकते हैं। तो इसके लिए आप क्या सोच सकते हो, अभी जैसे अपन ने प्लेन एंगल कैसे डिफाइन किया था, प्लेन एंगल थीटा को अपन ने लिखा था कितना आर्क लेंथ चला, जिसको अपन एल से डिफाइन करते हैं, upon radius of the circle R, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूं ये बंदे ने यहां से यहां चल के कुछ एल आर्क लेंथ कवर किया होगा, राइट, और इस सर्कल का जो रेडियस है वो अपन थोड़ी देर के लिए कुछ आर सपोज कर लेते हैं। तो ये बंदा यहां से यहां चला तो यहाँ पे एक एंगल थीटा उसने सबटेंड किया होगा, राइट। तो अगर आप थोड़ा सा सोचो कि इस आर को अगर मैं ऊपर ले जाऊं तो हमें क्या मिलेगा यार, हमको मिलेगा आर थीटा बराबर एल, जहां पे एल उसका आर्क लेंथ है और आर उसका रेडियस है और थीटा जो प्लेन एंगल उसने बनाया होगा सेंटर पे। अब आप क्या करो, दोनों तरफ टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो। तो अपन क्या बोल सकते हैं, Differentiation में हमने सीखा है कि अगर मैं दोनों तरफ d बाई डी टी करूं पूरी इक्वेशन में, तो अपन सोच सकते हैं यहाँ पे क्या मिलेगा, Product Rule अपन को लगाना पड़ेगा, राइट। तो Product Rule में क्या सीखा था, पहले को मारो दूसरे को छोड़ो, प्लस दूसरे को मारो पहले को छोड़ो। तो यहाँ पे आएगा d r by d t into theta plus d theta by d t into d into r बराबर d l by d t. अब आप नोटिस करो क्या इस सर्कल का रेडियस समय के साथ चेंज हो रहा है क्या, तो आप बोलोगे नहीं यार, सर्कल तो रे, कांस्टेंट रेडियस का होता है। तो अपन बोलेंगे ये वाली टर्म तो गई काम से, d r by d t zero होती है, राइट। तो अपन बोलेंगे ये वाली टर्म हो गई जीरो, तो अपने पास ये बच गया। अब इसमें भी आप सोचो किस रेट से एंगल कवर कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यही तो अपना ओमेगा है, Angular Velocity. तो ये बन गया अपना ओमेगा इंटू आर बराबर, अब ये dl बाई डी टी क्या है, आप सोचो एल क्या है, आर्क लेंथ, किस रेट से वो यहाँ पे जो ट्रैक की जो जमीन है, डिस्टेंस है, वो कवर कर रहा है। तो किस रेट से वो यहाँ की डिस्टेंस कवर कर रहा होगा, वही तो उसकी वेलोसिटी होगी, किस रेट से डिस्टेंस कवर कर रहा है वो उसकी स्पीड हो जाएगी, राइट। तो यहाँ पे अपन इसको स्पीड बोल सकते हैं dl बाई डी टी को v करके। तो v और ओमेगा में ये रिलेशनशिप हमको मिलता है जो बहुत ही पावरफुल है। तो ये हो जाएगा v बराबर R omega. और कभी भी अपन को अगर वेक्टोरियली पूछे कि v और ओमेगा में क्या रिलेशनशिप होता है तो छोटा सा एक पॉइंट आप याद रख सकते हो जो फ्यूचर में हो सकता है काम आए, बट इतना ज्यादा अपन को बहुत यूजफुल नहीं रहेगा। तो अपन लिखते हैं v vector is equal to omega cross r vector, जहां पे आर उसका रेडियस वेक्टर हो गया, ओमेगा उसका Angular Velocity हो गया और v इसका वेलोसिटी हो गया जो कि सर्कल में चल रहा है, टेंजेंशियल वेलोसिटी, राइट। तो यहाँ पे जैसे अगर मैं सोचूं कि ये जो बंदा है ये एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है, राइट, तो ओमेगा की डायरेक्शन बाहर आने वाली है, ऐसे करके आप देखोगे तो बाहर आएगी, ठीक है। अब मैं अगर ओमेगा क्रॉस आर करूं तो अपन को वी मिलना चाहिए। अब देखो ओमेगा तो बाहर है, मान लो ये ओमेगा की डायरेक्शन है, ठीक है, ऐसे पेपर के बाहर आ रही है। अब मैं करूं ओमेगा क्रॉस आर, अब आर जैसे यहाँ पे ये है, राइट, तो मैं ओमेगा से आर की तरफ हाथ करूंगा, देखो मेरा अंगूठा जो जाएगा वी की तरफ जाएगा। आप खुद सोचो, ओमेगा की तरफ हाथ करो और एक बार आर को पकड़ने की कोशिश करो तो आपका अंगूठा देखो वी की डायरेक्शन में आएगा। तो इसका मतलब ओमेगा क्रॉस आर करोगे तो आपको वी मिल जाएगा वेक्टोरियली डायरेक्शन के फॉर्म में, ठीक है। तो ये जो रिलेशनशिप अपन ने डेवलप किया ये हमको बहुत ज्यादा मदद करेगा चलने वाली स्पीड में और घूमने वाले स्पीड के बीच में क्या रिलेशनशिप है उसको जानने के लिए। तो बहुत सारे क्वेश्चन में ये हमारी बहुत ज्यादा मदद करने वाला है। तो फाइनली इस वीडियो को कंक्लूड करते हैं एक सिंपल से बढ़िया से सवाल के साथ, जिसमें मैं आपसे पूछ रहा हूं कि what is the angular velocity of minute, second and hour hand of a clock. किसी घड़ी में मिनट, सेकेंड एंड आवर का हैंड होता है, राइट, कांटा होता है, बड़ा कांटा, छोटा कांटा, मीडियम कांटा। तो उनकी जो Angular Velocity है वो कितनी होती है वो चलो निकालना सीखते हैं। अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो इस वीडियो को एक मिनट के लिए पॉज करके इसका सोल्यूशन निकालो और फिर देखो कि सही किया कि नहीं, ठीक है। सबसे पहले आप सोचो, अगर हमने एक मिनट हैंड के बारे में सोचा तो उसकी ओमेगा क्या होगी। तो ओमेगा क्या होती है, कितना एंगल कवर किया अपॉन कितने टाइम में। तो अगर मिनट वाले कांटे के बारे में आप सोचोगे तो वो मिनट वाला कांटा एक घंटा होने पे, 60 मिनट्स होने पे एक चक्कर कंप्लीट करता है, राइट। तो अपन बोलेंगे एक चक्कर मतलब एक रेवोल्यूशन में कितना रेडियन होता है भाई, 2 पाई। तो आप बोलोगे 2 पाई रेडियन अपॉन कितना टाइम लिया। अपन को ओमेगा की जो यूनिट होती है वो रेडियन पर सेकंड में बतानी होती है जनरली। तो अपन कितना रेडियन चला अपॉन टाइम में को सेकंड्स में रखेंगे, ठीक है। तो एक घंटे में एक चक्कर मारता है मिनट हैंड। तो यहाँ पे मैंने एक आवर में 60 मिनट्स होता है और हर मिनट में 60 सेकेंड्स होता है, तो वो मैंने कर दिया। तो यहाँ से आप देख सकते हो ओमेगा जो है वो मिनट हैंड का निकल के हमको मिल जाएगा, जिसका वैल्यू हो जाएगा पाई डिवाइडेड बाय 1800 रेडियन पर सेकेंड। तो आई होप अपन ने कैलकुलेशन सही करी होगी। इसके बाद अपन मूव करते हैं सेकेंड हैंड की तरफ। तो अगेन अपन ओमेगा निकालने के लिए सोच सकते हैं कि जो सेकंड वाला कांटा है जो कि एक मिनट में एक चक्कर मारता है, 60 सेकंड में एक राउंड मारता है, तो एक राउंड मारा मतलब 2 पाई चला, और एक मिनट में कितना सेकंड होता है तो आप बोलोगे 60 सेकंड होता है। तो ओमेगा ऑफ सेकंड हैंड निकल के आ जाएगा पाई बाय 30 रेडियन पर सेकेंड, राइट। अब मूव ऑन करते हैं आवर हैंड की तरफ। तो आवर हैंड में अपन को पता है कि भैया जो घंटे वाला कांटा होता है वो दिन में 12 आवर्स कंप्लीट होने पे दोपहर के 12 बजे से रात के 12 बजे तक उसका एक राउंड कंप्लीट होता है, तो उसके 12 आवर्स में एक राउंड कंप्लीट होता है। तो अपन बोलेंगे एक राउंड माने 2 पाई हो गया एक रेवोल्यूशन डिवाइडेड बाय 12 आवर्स को यहाँ पे सेकंड्स में पुट करना है, तो 12 आवर हर आवर में 60 मिनट्स और हर मिनट में 60 सेकंड्स होते हैं। तो यहाँ से अपन को फाइनल ओमेगा मिल जाएगा पाई अपॉन 21600 रेडियन पर सेकेंड। तो आई होप इस वीडियो से कुछ पैरामीटर्स आपको बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा, कुछ नई चीजें भी सीखने मिली होगी। तो किसी भी कॉन्सेप्ट को प्रॉपर तरीके से सीखने के लिए सारे वीडियोस को प्रॉपर सीक्वेंस में आप देखते रहो, इससे सारे कॉन्सेप्ट्स आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ जाएंगे। और इसी के साथ अपन वीडियो को कंक्लूड करते हैं। जल्दी मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, जिसको देखने के लिए डेफिनेटली SUBSCRIBE करना मत भूलना। So will meet you in the next video soon. Till then बढ़िया से पढ़ाई करते रहो एंड खुश रहो। Till then bye bye.